अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है Mohammed और आज के वीडियो का टॉपिक रहेगा एक ऐसे इंडियन प्रैक्टिस के बारे में जो यूजुअली हिंदू रिलीजन में पाया गया है और इसको अब SAUDI ARABIA में मेजर यूनिवर्सिटीज़ में लॉन्च किया जा रहा है, वो है योगा। देखते हैं इस वीडियो में कि कैसा कुछ साल पहले तक योगा के ऊपर फतवा निकाला गया था कि उसको प्रैक्टिस नहीं करना चाहिए मुस्लिम कंट्रीज़ में, और अब उसको SAUDI ARABIA में कैसे मेजर यूनिवर्सिटीज़ में लॉन्च किया जाएगा। कुछ महीने पहले एक आर्टिकल पब्लिश किया गया था जहां पर बताया गया था कि योगा को बहुत जल्द SAUDI ARABIA के कई डिफरेंट आउटलेट्स पर प्रैक्टिस करने की इजाज़त दी जाएगी। उस वक्त कई जगहों से ये रिपोर्ट आ रही थी कि ये बात बिल्कुल झूठ है, लेकिन अब ऑफिशियली इस चीज़ को पब्लिश किया गया है। सऊदी योगा कमेटी की प्रेसिडेंट नौफ अल मरवाई ने एक रीसेंट फोरम में ये रिवील किया, योगा आसना का इंट्रोडक्शन बहुत ज़रूरी है सिस्टम ऑफ यूनिवर्सिटी गेम्स में SAUDI ARABIA में। और बताया जा रहा है कि किंगडम ऑफ SAUDI ARABIA कई सारे एग्रीमेंट्स को साइन करने के लिए तैयार है, जहां पर वो ये बता रहा है कि मेजर यूनिवर्सिटीज़ और अलग रीजन्स में योगा के प्रैक्टिस को वो सपोर्ट कर रहे हैं और आने वाले कुछ महीनों के अंदर वो इन टाइप के एक्टिविटीज़ को पूरी तरह सपोर्ट देंगे। SAUDI ARABIA के योगा कमेटी के प्रेसिडेंट नौफ अल मरवाई ने यह भी कहा कि इसकी कमेटी एम कर रही है कि हर किस्म के योगा स्पोर्ट्स में वो टैलेंट्स को डिस्कवर करना चाह रहे हैं, जैसे कि जनरल स्पोर्ट्स हो योगा का या योगा आसना हो, और वो पूरी तरह इनको सपोर्ट करेगी आने वाले लोकल और इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स के लिए। और उसने सबसे ईजी टारगेट किया है स्टूडेंट्स को लेकर। और इसी तरह अल मरवाई ने कहा कि योगा का प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है और इसको यूनिवर्सिटीज़ में वो लॉन्च बहुत जल्दी करेगी। और उसने कहा कि हेल्थ और वेलनेस के लिए योगा का प्रैक्टिस करना ज़रूरी है और साथ ही साथ योगासना, डिफरेंट योगा के स्टाइल जैसे कि हाथा योगा और वो कई सारे अलग फॉर्मेट्स को अब इंट्रोड्यूस करके रहेगी। और उसने ये भी कहा कि योगा को प्रैक्टिस करने वाले लोग काफ़ी हेल्थ उनको बेनिफिट्स मिलते हैं जो है बोथ फिजिकल और मेंटल। और उसने कहा कि आने वाले 2030 में जो एक विजन 2030 लेकर SAUDI ARABIA कई सारे प्लान्स को प्रोजेक्ट कर रहा है, उसमें ये as a major sporting activity को योगा को लॉन्च करना चाह रही है। देखा जा सकता है कि नवंबर 2017 में SAUDI ARABIA का मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ने अप्रूव किया था प्रैक्टिस और टीचिंग योगा को एज अ स्पोर्ट उसके किंगडम में। और मार्च 9 2022 में एक लेक्चर दिया गया था जहां पर यह बताया गया कि सऊदी योगा कमेटी और सऊदी स्कूल स्पोर्ट्स फेडरेशन के बीच में एक कोऑपरेशन होना चाहिए ताकि योगा को फुल फ्लेज्ड ये लोग लॉन्च कर सकें। नौफ मरवाई काफ़ी मेहनत कर रही थी इसके पीछे और ये सऊदी की पहली योगाचार्य है और मरवाई फाउंडर है अरब योगा फाउंडेशन का, जो एस्टेब्लिश हुआ था ईयर 2010 में। आज के दौर में आपका ब्रेन अगर हेल्दी है तो आपकी लाइफ भी बहुत फिट होती है, क्योंकि आप वो हिसाब से फंक्शन भी करते हैं। और ऐसे ही एक ऑडियो बुक है जिसमें कई सारे एपिसोड्स है जो फोकस करते हैं कैसे आप अपना ब्रेन को फिट रख सकते हैं। और इस ऑडियो बुक का नाम है मेक योर ब्रेन हेल्दी, जो है अवेलेबल Kukufm पर। कई सारे नॉलेजेबल ऑडियो बुक्स अवेलेबल है इंडिया के लीडिंग ऑडियो प्लेटफॉर्म Kukufm पर, जो काफी मेरे लिए और साथ ही साथ आपके लिए भी फायदेमंद होगा, जिसको 2.3 मिलियन से ज्यादा एक्टिव पेड सब्सक्राइबर्स यूज कर रहे हैं अपनी Knowledge गेन करने के लिए। और ये इंटरफेस काफी आसान है इस्तेमाल करने के लिए, जहां पर ऑडियो बुक्स अवेलेबल है आपके अपने रीजनल लैंग्वेजेस में, इंक्लूडिंग हिंदी और इंग्लिश। इस ऐप में बहुत सारे फीचर्स भी मिलेंगे, जैसे कि ड्राइव मोड, स्लीप टाइमर और साथ ही साथ सेव नोट फीचर्स, जो मैं इस्तेमाल करता हूं जब भी मुझे कुछ नोट्स बनाना है ऑडियो बुक को सुनते हुए। और ये वक्त बहुत ही जबरदस्त है सब्सक्रिप्शन लेने के लिए और Knowledge गेन करने के लिए, क्योंकि इस वक्त Kukufm प्रोवाइड कर रहा है एक एक्सक्लूसिव 50% डिस्काउंट फर्स्ट मंथ के सब्सक्रिप्शन पर, जो होता है सिर्फ रुपीज 49। और इसका फायदा उठाने के लिए नीचे मैंने दिया है मेरा कूपन कोड और साथ ही साथ इसका डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। अब कई लोग ये सवाल कर रहे हैं कि योगा के साथ प्रॉब्लम क्या है अगर वो किंगडम ऑफ SAUDI ARABIA में उसको लॉन्च किया जाए। इस्लाम क्यू ए पर कुछ ऐसे रीजंस दिए गए हैं जहां पर यह बताया गया कि क्यों योगा को मुस्लिम कंट्रीज में प्रोहिबिट करना चाहिए। उसमें से कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जहां पर बताया गया कि योगा के बिलीव्स और प्रैक्टिस कॉन्ट्ररी है, क्योंकि उसमें अल्लाह के अलावा दूसरे डेटीज को भी एसोसिएट किया जाता है। और साथ ही साथ उसमें सूर्य नमस्कार, मतलब कि जो सूरज है उसको नमस्कार करना, उसके आगे झुकना मतलब प्रोस्ट्रेट करना, और कई सारे अलग नाम ऐसे प्रैक्टिस को दिया जाता है, जैसे कि सूर्य नमा, सफीतर नमा, रफा नमा, और कई सारे ऐसे मंत्र पढ़े जाते हैं जहां पर सूरज को बाउ डाउन करके एक अलग वैल्यू दिया जाता है, जो इस्लाम में मना किया गया है। एक और पॉइंट इस पर दिया गया कि कुछ प्रैक्टिसेस बेनिफिशियल है योगा के, लेकिन कई सारे उसके प्रैक्टिसेस एक इंसान के लिए हार्मफुल होते हैं और आगे जाकर सीरियस हेल्थ कॉन्सिक्वेंस भी होता है। और ये कहते हुए उसने ये बताया कि उसके कुछ प्रैक्टिस में कई घंटों तक अजीब और वियर्ड तरीक़ों से एक आदमी को बैठना पड़ता है, जिसमें कई बार लेजी तरीके से भी बैठना है, सांस को रोक कर रखना है और कई सारे अलग अलग किस्म के जो प्रैक्टिसेस किए जाते हैं। और ये बताया गया कि हेल्थ और साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी हार्मफुल है एक इंसान के लिए, क्योंकि प्रॉफिट Mohammed सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि एक इंसान अपने आप को हार्म नहीं करना चाहिए। एक और पॉइंट इसमें दिया गया कि ये एक वेस्ट ऑफ टाइम होता है, इसके बदले में एक आदमी कोई बेनिफिशियल काम करना बेहतर है या वो नमाज और इबादत में अपना वक्त लगा दिए तो वो बेहतर होगा। एक और पॉइंट में ये बताया गया कि सूर्य नमस्कार या सन का सैल्यूटेशन इसमें कंपलसरी बताया जाता है और कई सारे अलग पॉइंट्स हैं जिनके बारे में डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो आपकी क्या राय इस चीज़ को लेकर, क्या SAUDI ARABIA में आने वाले साल में और भी कुछ ऐसे चीज़ों को इंट्रोड्यूस किया जाएगा जिनको आज से तकरीबन 20 साल पहले बहुत ही एक अलग नज़र से देखा जा सकता था? आप अपने हिसाब से नीचे कमेंट करिए। और अगर आप नए मेरे चैनल पे please make sure to subscribe और शेयर कीजिए इस वीडियो को जितना हो सके। जब तक इंशाल्लाह I will be back soon again, take care and अल्लाह हाफिज़। तो मेक श्योर Kukufm डाउनलोड कीजिए, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। मेरा कोड MD50।
यूज़ कीजिए, अभी फायदा उठाइए।